हेलो फ्रेंड्स, आज हमारी नॉलेज सीरीज में हम बात करेंगे भारत की आधी आबादी की, द women of India. यदि इस देश को तरक्की करनी है तो महिलाओं की तरक्की के बगैर देश की तरक्की हो नहीं सकती। और जब हम तरक्की की बात करते हैं, when we talk about progress, हम बात कर रहे हैं economic progress, financial progress, material progress, social progress, legal progress, rights progress की। सिर्फ बातें करने से बात नहीं बनेगी। अगर देश की आधी आबादी के पास तरक्की के रास्ते कम होते जा रहे हैं या गायब हैं, एब्सेंट हैं, तो देश आगे बढ़ नहीं सकता। भारत एक ऐसा देश रहा है जहां हमने हमेशा नारी सम्मान पर बहुत बल दिया है। हालांकि इतिहास इस बात का गवाह भी रहा है हजारों सालों से कि नारियों पर नाना प्रकार के अत्याचार और बंदिशें भी भारत में लगी हैं। सामाजिक व्यवस्था ऐसी रही तो फिर उसके खिलाफ विद्रोह भी हुए, सामाजिक सुधार कार्यक्रम भी हुए और चीजें बहुत सुधर गईं। 2022, 23, 24, 25 का भारत जो है वो इतिहास से बहुत अलग इस सेंस में है कि आज महिलाओं के सामने बहुत सारे रास्ते खुल चुके हैं। लेकिन दोस्तों, अगर मैं पिछले 20 साल का पूरा लेखा जोखा उठा के देखता हूं, भारत सरकार की रिपोर्टों पर नजर डालता हूं और ग्लोबली महिलाओं की स्थिति और भारत में महिलाओं की स्थिति का एक तुलनात्मक विश्लेषण करता हूं, कंपैरेटिव एनालिसिस, हालात काफी खराब हैं। सबसे बड़ा सूचक महिलाओं की ताकत का, महिलाओं की सुधरती या बिगड़ती स्थिति का किसी भी देश में आज की आधुनिक 21वीं सदी में, अब हम 18वीं या 17वीं सदी में तो है नहीं ना, डायनामिक्स बदल चुके हैं। सबसे बड़ा सूचक, संकेतक, इंडिकेटर, इंडेक्स होता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, यानी श्रम बल भागीदारी दर। वर्किंग एज की पॉपुलेशन को अगर 16 से 64 माने अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों के हिसाब से, तो उस आयु की, उस वर्ग की कितनी महिलाएं काम करती हैं, फाइनेंशियली खुद के लिए कमाती हैं। आपको जान के आश्चर्य होगा कि भारत में पिछले 20 सालों से महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का ग्राफ ऐसा जा रहा है, लगातार कम हो रहा है और आज वो खतरनाक रूप से 20% के आसपास आ चुका है। दुनिया में और दक्षिण एशिया में यह सबसे निम्न स्तर पे है। बहुत सारे अरब देश हमसे आगे हैं, बांग्लादेश का रेट इससे डबल से ज्यादा है। अगर महिलाएं काम नहीं करेंगी, और काम करने से मतलब है घर का डोमेस्टिक काम नहीं, क्योंकि वो प्रोडक्टिव वर्क में काउंट नहीं होता है, ना तो वो जीडीपी में जुड़ता है, ना उसके लिए महिलाओं को सैलरी दी जाती है। जो सुबह 6 से रात को 11 बजे तक घर की महिलाएं काम करती हैं भारत की, उसके लिए वो कुछ कमाती तो है नहीं। हालांकि एक पॉलिटिशियन ने हाल ही में salary for the home makers की बात की थी, जो बहुत अच्छा सुझाव है। एनीवे, लेबर फोर्स से महिलाओं का लगातार बाहर होते जाना इस बात का सूचक है कि उनका इकोनॉमिक और फाइनेंशियल Empowerment घटता जा रहा है। कानून की किताबों में अधिकार कितने भी दे दिए जाएं, संविधान में सभी भारत के नागरिकों को एक समान मान के बोला गया कि we the people of India solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to ensure justice, liberty, equality, fraternity. ये तब होगा जब व्यक्ति आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो जाएगा। सौ बातों की एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा अपने अनुभव से, और आपको भी अनुभव तो हुआ होगा, खासतौर पर जो लड़कियां और महिलाएं ये सेशन देख रही हैं, आपकी राय का सबसे ज्यादा महत्व है आज। कमेंट में जरूर बताइएगा। Without being financially independent, your views and your rights count for very little. इसलिए मैं हमेशा ये बोलता हूं कि महिलाओं को हो सके तो काम करना चाहिए। प्रॉब्लम यहां आ रही है कि हमारे समाज में ये टेंडेंसी अब आ गई है कि महिलाएं काम कम करने लगी हैं, जिसके बहुत सारे कारण हैं। हमारे सोशल और कल्चरल नॉर्म्स, हमारे यहाँ अवेलेबल ट्रांसपोर्टेशन के मीडियम और उससे जुड़ी सिक्योरिटी, हमारे यहाँ के रिक्रूटमेंट पैटर्न और एक जनरल जॉबलेसनेस की परिस्थिति जिसमें महिलाएं बाहर होती जा रही हैं। ये समाज के लिए बहुत घातक है। हमने पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का जो सपना देखा है, अगर भारत का overall labour force participation rate 40-42% और महिलाओं का केवल 20% रहेगा, वो टारगेट बहुत कठिन होता जाएगा। और बात सिर्फ एक पांच ट्रिलियन के टारगेट की नहीं है। 2030, 2040, 2000 का पचास, 2050 का भारत आप कैसा देखना चाहते हैं, जहां महिलाएं अशक्त हों, ताकतहीन हों, संवादहीनता बनी रहे और वो हमेशा पुरुषों की तरफ मदद के लिए देखती रहें। आज हमारे सुप्रीम कोर्ट में आइडियली स्पीकिंग डाइवर्सिटी और रिप्रेजेंटेशन, जिसकी खुद चीफ जस्टिस साहब ने हिमायत की है, महिलाएं कम से कम 50% होनी चाहिए। आज हमारी सभी हायर एजुकेशन लर्निंग इंस्टीट्यूशंस में पॉपुलेशन के मान से देखें तो महिलाएं कम से कम 40 से 45% तो होनी ही होनी चाहिए। न केवल ये, हमारी सारी पब्लिक स्पेसेस में महिलाएं कम से कम 45-50% तो होनी चाहिए। मैं जब भी इंटरनेट पे स्टडी करता हूं, कमेंट्स थ्रेड स्टडी करता हूं, एक चीज बहुत स्ट्राइकिंग है, where are the girls, where are the women, they are nowhere. आप जनरली ये पाएंगे कि सब तरफ आपको लड़के या मर्द ही दिखेंगे, तो लड़कियां कहां चली गईं, औरतें कहां चली गईं? यदि औरतें और लड़कियां खुद को पब्लिक स्पेसेस में असुरक्षित पा रही हैं, सड़कों पे, पार्कों में, सब जगह और इंटरनेट पर भी, तो कहीं ना कहीं पूरी रीबूटिंग की आवश्यकता है।
महिलाओं के अधिकार घर में पल रहे बच्चों के अपब्रिंगिंग पर बहुत गहरा असर डालते हैं। एक बहुत अच्छी कहावत है, when you teach a man you teach a man, when you teach a woman you teach a family. आज के मेरे इस वीडियो में मैं संदेश आपको बहुत सिंपल दे रहा हूं। हर व्यक्ति को, खासतौर पर भारत के मर्दों को, अपना एटीट्यूड औरतों की स्वतंत्रता के प्रति अधिक व्यापक बनाकर औरत और मर्द की समानता को सॉलिडिफाई करने में अपना योगदान पॉजिटिव देने में सोचना चाहिए। हम संविधान में तो बराबरी की बात, कानून में बराबरी की बात करते हैं, लेकिन प्रैक्टिस में कहीं ना कहीं पीछे छूटते हैं। दुनिया के दूसरे देश इस मामले में हमसे आगे निकल जाएं, ये कोई बहुत अच्छी बात तो है नहीं। तो कहीं ना कहीं for the overall upliftment of the society, of the economy, of the overall human right situation, we need to think as a society why women are being sidelined, why women are not being given the opportunities. और आज अगर पंचायती राज में 33 से 40 प्रतिशत आरक्षण महिलाओं को दिया गया है तो क्या वो वाकई में सशक्त होकर यहां तक आई? बहुत हद तक हुई भी हैं। तो फिर पार्लियामेंट में महिलाओं की संख्या और प्रतिशत इतना कम क्यों है? सारे आंकड़े इस बात का सबूत हैं कि हम अभी बहुत लंबी राह पर हैं, हमें बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करना है, हमें पोटेंशियल है, हम कर सकते हैं, लेकिन बदलाव आपसे होगा। महात्मा गांधी ने कहा था, बी द चेंज. हम अपने परिवार में let's be the change for the positive. ये मेरे ख्याल से सच्ची देशभक्ति होगी। आपको क्या लगता है? आप अग्री करते हैं, नहीं करते हैं? अगर नहीं करते हैं तो भी बताइए, अगर करते हैं तो भी बताइए। और आप अगले सेशन में मुझसे क्या सुनना चाहेंगे? आज हमने women's empowerment, labour force participation, financial and economic independence और उससे जुड़े तमाम पहलुओं पर बात की। अगले सेशन में आप मुझसे क्या सुनना चाहेंगे? आपके विचारों का स्वागत है। कैसे लगी आज की क्लास? अच्छी लगी तो दोस्तों तक पहुंचाइएगा, चैनल के साथ जुड़िए, ये सीरीज हमारी चलती रहेगी। नमस्कार।